फ़ोन दोस्तों आप भी अपने फ़ोन का डेटा लैपटॉप में transfer करना चाहते हैं या लैपटॉप का डेटा अपने फ़ोन में transfer करना चाहते हैं तो दोस्तों सिंपली इसके लिए आपको सिर्फ एक ही मेथड करना है, ठीक है। इसके लिए सिंपली दोस्तों आपको अपना डेटा केबल लैपटॉप से फ़ोन में कनेक्ट करना है। जैसे दोस्तों आप फ़ोन पे कनेक्ट करिएगा, आप जैसा कि फ़ोन में देख सकते हैं यहाँ पे एक तीन ऑप्शन है, सिर्फ चार्ज के लिए करना है तो चार्ज ओनली पे क्लिक कीजिए, अगर File transfer करना है तो File पे क्लिक कीजिए। तो मैं यहाँ पे दोस्तों जैसे ही File पे क्लिक करूँगा, देखें यहाँ पे ये कनेक्ट हो रहा है, ठीक है। तो दोस्तों देखिए कनेक्ट हो चुका है। तो दोस्तों सिंपली आपको क्या करना है, आपको सिंपली अपने माई computer पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे देख सकते हैं मेरे पास रियल मी नार्जो 20 है, तो मैं यहाँ पे रियल मी नार्जो 20 आ चुका है। दोस्तों इसको आपको ओपन करना, ओपन करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ इसके फ़ोन में, आपके फ़ोन में डेटा है या फ़ोन में जो एस डी कार्ड लगा उसमें डेटा है, ठीक है। तो मुझे इंटरनल से इस एक फ़ोटो लेना है, ठीक है। तो इसमें से जो चाहे दोस्तों आप कॉपी कर सकते हैं यहाँ पे, या आप पेस्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों मुझे ये एक कॉपी करना, तो मैं इस पर राइट क्लिक करूँगा। जैसे ही राइट क्लिक करूँगा दोस्तों यहाँ पे एक कॉपी का ऑप्शन देगा, तो मैं इसे कॉपी कर देता हूँ, ठीक है। कॉपी करने के बाद दोस्तों आपको जहाँ इसको पेस्ट करना है आप वहाँ पे जाके राइट क्लिक कीजिए। राइट क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको सिंपली पेस्ट का ऑप्शन दिखेगा और सिंपली दोस्तों इसको पेस्ट कर दीजिए, ठीक है दोस्तों। पेस्ट करने के बाद दोस्तों अगर मान लीजिए आपको लैपटॉप का डेटा फ़ोन में transfer करना है तो आप सिंपली मान लीजिए मुझे यही transfer करना है तो मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के लिए दोस्तों मैं सिंपली इसे यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ। चाहे तो दोस्तों आप यहाँ पे राइट क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे सेंड टू पे जैसे क्लिक कीजिएगा, यहाँ पे देखिए यह फ़ोन का आ चुका है। आप चाहे तो दोस्तों यहाँ से भी transfer कर सकते हैं। तो मैं ऐसे ही दिखा देता हूँ। जैसे मैं माई computer पे जाऊँगा तो यहाँ पे देखिए मेरा आ गया है रियलमी नार्जो 20। उसके बाद दोस्तों आपको इसके मेमोरी कार्ड में इस कॉपी पेस्ट करना है या अपने स्टोरेज में। तो मैं चलो मैं चलिए आपको मैं इंटरनल मेमोरी में ही दिखा देता हूँ फ़ोन के। तो दोस्तों इसके लिए आपको सिंपली राइट पे राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको सिंपली यहाँ पे पेस्ट करना है, ठीक है दोस्तों। ये दोबारा ही कॉपी हो गया इस पर, इसलिए तो मैं इसे करता हूँ कॉपी एंड रिप्लेस, ठीक है। यहाँ वहाँ पे आपको ये ऑप्शन नहीं देगा, अगर आपको लैपटॉप से करना है तो यहाँ पे ऐसा ऑप्शन नहीं देगा। तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर दें। अगर दोस्तों आपको किसी भी प्रॉब्लम होता है तो आप सिंपली कमेंट कीजिए, मैं वहाँ पे आपको इसका सोल्यूशन बता दूंगा। और दोस्तों आप किसी भी टॉपिक को सजेस्ट करना चाहते हैं तो आप वहाँ पे सिंपली कमेंट कर दीजिए। दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।